26 नवंबर को है कार्तिक पूर्णिमा। कार्तिक पूर्णिमा के दिन devdiwali मनाई जाती है और ये त्योहार कितना बड़ा और कितना महत्वपूर्ण है ये मैंने आपको पिछले वीडियो में बताया है, उसे जाकर जरूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको devdiwali से जुड़े हुए उपाय बताने जा रही हूँ, उसे करना चूकिएगा मत, क्योंकि ऐसा मौका आपको पूरे साल में फिर कभी दोबारा नहीं मिलेगा। उपाय के लिए आपको सुबह के समय एक लोटा जल लेना है, उसमें थोड़ा सा शहद मिलाकर शिवलिंग पर अर्पित करना है। साथ ही आपको आंवला भी शिवलिंग पर चढ़ाना है। आंवला बहुत ज्यादा जरूरी है। और इसके साथ साथ आपको शिवलिंग के पास एक घी का दिया भी प्रज्वलित करना है। इस दिन पर दीपदान का सबसे ज्यादा महत्व होता है, इसीलिए आप जितनी जगहों पर दीप प्रज्वलित कर सके उतना आपको लाभ होगा। इस दिन आपको मंदिर में दीपदान करना चाहिए, गौशाला में दीपदान करना चाहिए। अगर आप बहते हुए जल किसी नदी के पास रहते हैं, कुएं के पास या किसी तालाब के पास रहते हैं तो वहां पर भी दीपदान करना चाहिए। सूर्यास्त के बाद आपको अपने घर के मंदिर में एक घी का दिया प्रज्वलित करना है और उसमें सात लौंग डालनी है। इसके साथ साथ आपको अपने घर के मुख्य द्वार के दोनों तरफ एक एक घी का दिया प्रज्वलित करना है। और सबसे ज्यादा जरूरी है कि जहां पर आप अपने पीने का पानी रखते हैं वहां पर भी एक घी का दिया प्रज्वलित करना है। आज के दिन अपने नहाने के पानी में थोड़ा सा गंगा जल जरूर मिलाइएगा। इस दिन किए गए दान का विशेष महत्व होता है, खास तौर से अन्न, धन और वस्त्र दान का। जरूरतमंद व्यक्तियों को दान देकर उनकी मदद कीजिएगा। गौ माता को खाना खिलाइएगा, कुत्तों को खाना खिलाइएगा, पक्षियों को दान करिएगा। इस दिन पर आप जितना दान देंगे आपको उतना ही या उससे कई गुना ज्यादा लाभ मिलेगा। लेकिन एक बात का हमेशा ध्यान रखिएगा कि आपको निस्वार्थ भावना से दान देना है। बदले में कुछ भी पाने की इच्छा रखते हुए दान कभी भी मत करिएगा, इससे आपको लाभ नहीं होगा। प्रार्थना करती हूँ आपको इन उपायों से लाभ हो। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी को devdiwali की हार्दिक शुभकामनाएं।